Welcome ji, let's start. आज मैं सिर्फ एक शेयर के बारे में बात करूंगा जो फंडामेंटली वेरी स्ट्रॉन्ग है, उसके क्वार्टर के रिजल्ट्स भी अच्छे आए और उसने उसका Result भी वेरी पावरफुल है। ओके, सो अगर सिर्फ उसकी हम आज के एक दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो एक दिन में ये स्टॉक्स ऑलमोस्ट 17% के आसपास अप रहा। Market खुलते ही ये अप इसकी ओपनिंग होती है। प्रीवियस क्लोजिंग 5900 पे था और ये ओपनिंग होता है 650 पे, six hundred five thousand, six thousand five hundred पे, और सीधे ये up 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 ही क्लोज होता है, कहीं पूरे दिन में डाउन नहीं होता। सो अगर हम इसकी बात करते हैं एक साल के रिटर्न्स की इसकी, तो एक साल में आपके पैसे को इसने डेढ़ गुना कर दिया है, 131% का रिटर्न्स। एक साल पहले ये नियर अबाउट 3000 के आसपास मिल रहा था, आज ऑलमोस्ट 7000 के आसपास चला गया। तो एक साल में आपके पैसे को डेढ़ गुना इसने कर दिया है। अगर मैं बात करता हूँ इसके पाँच साल के Result, तो पाँच साल पहले इस मात्र हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहा होता था और आज के डेट में देखोगे तो ये 7000 का ट्रेड कर रहा है। तो ये लॉन्ग टर्म्स के लिए very very fundamentally very strong share है। ओके, और इसने फाइव ईयर में देखोगे, फाइव ईयर में और इसने अपने शेयर होल्डर के को 1000% का Return दे चुका है। अगर हम इसको कंपेयर करते हैं इसके रिटर्न्स को इसके सेक्टर के साथ और इसके Sensex के साथ, अगर हम तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में Sensex ने Return दिए 79% का, सेक्टर ने दिए 131% का और इसने ऑलमोस्ट 300% का रिटर्न्स। सो इस सेक्टर ने आसानी से Sensex को बीट किया और इवन अपने सेक्टर को बीट किया। तो जिस सेक्टर में काम करता उससे डबल, सेक्टर से डबल के डबल रिटर्न्स। और आप चेक कर सकते हो ये कंटिन्यूअस बेस पे इसका चार्ट कैसे फ्लो हो रहा है। तो अगर हम इसकी वीकली बात करें तो वन वीक का Return 17% है, वन मंथ का 19%, वन ईयर का 127, थ्री ईयर का 300%, फाइव ईयर का 1000%। अगर इसकी हम Financial डेटा की बात करें, रेवेन्यू की बात करें, तो आप इसका रेवेन्यू देखिए 2070 में इसका रेवेन्यू सिक्स, सिक्स थाउजेंड करोड़ का था, then seven thousand crore का, then nine thousand crore का, then ten thousand crore का, then twelve thousand crore का। क्या शानदार रेवेन्यू इसका बढ़ता जा रहा है। अगर इसकी हम बात करते हैं नेट प्रॉफिट भी, आप प्रॉफिट देखिए 900 करोड़ था, then 1100 crore, 1500 crore, 5020 crore, then 19 crore. तो नेट प्रॉफिट भी शानदार इसका बढ़ रहा है। अगर हम इसके सेल्स की बात करें तो sales quarter wise quarter almost 3000 crore, then 3015, then 3200, then 3400, then 3700। Continuous base पे सेल्स में आपकी प्रोग्रेस सेल्स में बढ़ोतरी दिख रही है। अगर आप इसके क्वार्टरली सेल्स की बात करते हैं तो 2017 में साढ़े छः सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ का आपका सेल्स था, then seven thousand crore, then nine thousand crore, then ten thousand crore, then twelve thousand crore. Sales में कंटिन्यूअस बढ़ोतरी दिख रही है इसकी। सो अगर हम इसकी बात करते हैं कि इस कंपनी का बैलेंस शीट में क्या है, अगर इसकी अगर ऑलमोस्ट बात करते हैं तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। आप देखोगे तो बारोइंग इसके 2012 में करीबन 200 करोड़ थी, देन 100 करोड़ हुई, देन 55 करोड़, और 2017 में ये डेट फ्री, कोई कर उसके पास बारोइंग नहीं थी, कोई कर्ज नहीं था। 20 में लॉकडाउन में इसने अगेन 900 का डेट लिया, देन उसको रिड्यूस करके 759 कर दिया, देन रिड्यूस करके 756। तो एज अर्ली इसके पास इसे लोन लिया, इसने कर्ज लिया, उसको रिड्यूस करने की कोशिश करती है। देखो यहाँ पर रिड्यूस करके जीरो ले आई, देन जस्ट लॉकडाउन की पीरियड में इसने अगेन लिया और फिर उसको रिड्यूस करने में लग गई। और इसको कंपेयर करो, इसके पास जो रिजर्व्स हैं आप देखो ट्वेल्व से result thousand, thousand crore, then thirteen hundred, then fifteen hundred, then twenty hundred crore, twenty one crore, thirty one crore, thirty eight crore, forty eight thousand crore, fifty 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 three crore, then seventy three hundred crore, seventy seven hundred crore के पास इसके पास रिजर्व्स है। तो रिजर्व्स भी, भी ह्यूज है। अगर हम इसको compounded annually growth C A G R returns की इसकी बात करते हैं इस स्टॉक्स की, तो वन ईयर में 96 परसेंट का C A G R return, three year में 50 परसेंट, फाइव ईयर में 57 परसेंट। अगर Return ऑन Equity की बात करोगे तो 30 percent, thirty one, thirty two continuous last five years इसका रिटर्न ऑफ Equity है। अगर इसके कंपाउंडेड सेल ग्रोथ की बात करोगे तो कंटिन्यूस बेस पे 15 टू 19 परसेंट के पास है। प्रॉफिट ग्रोथ की इसकी बात करो तो 18 टू 20, 26 परसेंट कंटिन्यूस की बेस पे है। तो number, financial number, balance sheet, sales growth, net profit, revenue continuous base पे ग्रोथ दिखा रहा है।
अगर आप चेक करो शेयर होल्डर पैटर्न की तो आप पाओगे कि इसने, इस कंपनी के प्रमोटर ने 74% शेयर तो इनके पास ही, प्रमोटर के पास है, और ओनली 13% आपके F I I, four percent D I and eight percent के आसपास पब्लिक के पास है। तो आप बिलीव कर सकते हो कि कंपनी के प्रमोटर को पता है कि हमारी कंपनी का बिजनेस क्या है, हम ग्रो कैसे कर रहे हैं, तो सारा शेयर प्रमोटर के पास आज भी है पड़ा हुए हैं। अगर इसकी बात करते हैं जो कंपनी है L T I, Larsen and Toubro, Larsen, Larsen Toubro Infotech, L T I की बात कर रहे हैं, एल टी इन्फोटेक। आप जानते हो कि लार्सन एंड टर्बो कितना बड़ा एक ग्रुप है, इस ग्रुप की कितनी सारी लिस्टेड कंपनियां हैं, उसमें से एक है इन्फोटेक, और इसने मात्र लेस देन फाइव ईयर होते होते उसने थाउजेंड परसेंट का Return आपको दे चुकी है। और ये एक लार्ज कैप का स्टॉक्स है और ये मॉडरेट रिस्क भी है इसके साथ। और ये जो LTI जो वर्क करता है सेगमेंट में, वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT fields में। अगर इसके अदर पैरामीटर बात करो, no red flag with respect to management, management के पास कोई भी रेड फ्लैग नहीं है। स्टिल इतने ग्रोथ के बाद भी stock still not in overbought zone, stock is not in overbought zone. तो this is very good time for entry to take in this stocks. Dividend attractive है, रिटर्न्स वेरी हैंडसम है। Only problem currently this stocks is trading greater than is intrinsic value. Okay, all the parameter is very very handsome, very very, uh, appreciative. अगर बात करते हैं कि ये LTI है जो इन्फोटेक है, एल टी इन्फोटेक आपका क्या किस किस तरह के सर्विस IT में ऑफर करती है, तो आप देखोगे तो एक क्लाउड में, क्लाउड कंसल्टिंग में, क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर में, एजाइल्स में, assurance and quality, Q engineering, cyber defence resilience service में एंड एप्लीकेशन मैनेजमेंट। सो इसके लॉट्स ऑफ सर्विसेज ये आजकल जानते हो हर चीज़ क्लाउड क्लाउड की बात हो रही है, तो क्लाउड में all kind of cloud services this company offer. अगर हम इसकी बात करते हैं इंडस्ट्री, किस इंडस्ट्रीज को ये फोकस करती है, तो देखिए आप ये कंपनी आपको बैंकिंग एंड Finance सर्विसेज को टारगेट करती है, इंश्योरेंस के लिए काम करती है, इंजीनियरिंग एंड यूटिलिटीज़ के लिए, रिटेल्स के लिए, हाईटेक के लिए, लाइफ साइंस के लिए, हेल्थ केयर के लिए, मीडिया एंटरटेनमेंट के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो lots of industries where LTI is providing is IT services.
सो, अगर जैसे इसका स्टैंडर्ड रहा उसके हिसाब से देखिए आज जस्ट टू our our पहले इसने बिजनेस स्टैंडर्ड ने फोकस किया कि L T group share L T I hit his records high and one day in stocks rate up in 16 percent. अब देखो नेट प्रॉफिट की इसकी बात करते थे, नेट प्रॉफिट 21 परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ था, जो हम लोग अदर पैरामीटर में देख चुके हैं। So you can see in different parameters this is really really commendable the performance given by this LTI, L&T Infotech. अगर हम इसकी एक्चुअल इंट्रिंसिक वैल्यू की चार्ट देखें, फेस वैल्यू की चार्ट देखें और Market वैल्यू की चार्ट देखें तो आप चेक करोगे ये ब्लू लाइन इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है, राइट, और ये इसकी फेस वैल्यू है। और इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू देखोगे तो ये इंट्रिंसिक वैल्यू इसकी रेड कलर वाली है। So intrinsic value at present is a very high. So finally question, क्या एल एन टी इन्फोटेक में आपको लॉन्ग टर्म्स के लिए Investment करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो इसके जो Financial नंबर जो हम अभी तक डिस्कस किए, फंडामेंटली जो डिस्कस किए about the balance sheet, about the returns, about the revenue, about the profit, इससे surely look like L and T Infotech is very very fundamentally very strong company. So कोई भी कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और उसका फ्यूचर बढ़िया है। आप देखो कि जिस इंडस्ट्रीज को फोकस करती है वो ग्रोइंग इंडस्ट्रीज है, टेक्नोलॉजी के मामले में काम करती है, क्लाउड पे वर्क करती है, जो IT का फील्ड है, तो श्योरली बिजनेस ग्रोइंग है। तो इस पर्सपेक्टिव से देखो तो ये एक लॉन्ग टर्म्स के लिए बहुत अच्छा Investment प्लान हो सकता है। This is my reading. आप भी इस एल एन टी इन्फोटेक को खुद एनालिसिस कर सकते हो, किसी से अपने Financial एडवाइजर से कंसल्ट कर सकते हो और उनके valuation, price movement, news, corporate actions क्या जा रहे हैं उनको आप इन्वेस्ट करो, Investment एडवाइजर से आप कंसल्ट करो और आप उसके बाद आप डिसीजन लो अपना, या सेल्फ स्टडी करो, आप डिसीजन लो कि L T Infotech is good option for long term investment और नॉट. करंटली ये स्टॉक्स क्या ओवर वैल्यूड है, अंडर वैल्यू, ओवर वैल्यूड में स्टे कर रहा है। तो इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू एक्चुअल में कितनी है? अगर हमने बोला इंट्रिंसिक वैल्यू पर ज़्यादा ट्रेड कर रहा है तो इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू नियर अबाउट 2356 है, ट्रेड कर रहा है 6900 पे हुआ है।
So at present this stocks is trading 152% premium value के ऊपर, right. So L and T Infotech is one of the good option for long terms investment. अगर आपका एक होराइजन एक फाइव टू टेन ईयर का है, सो आज की डेट में अगर ये Stock 6900 पे यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो आने वाले टेन ईयर में श्योरली श्योरली इसका चार्ट अप डायरेक्शन में जाएगा। क्यों? कि इसका बिजनेस क्या है, आईटी इंडस्ट्री में काम करता है, क्लाउड पे काम करता है। आजकल हर चीज़, हर कंपनी क्लाउड को अडॉप्ट कर रही है और सिर्फ एक इंडस्ट्री को टारगेट नहीं करता, ये बैंकिंग को, Finance को, हाई टेक को, लाइफ साइंस को, मैन्युफैक्चरिंग को, lots of industries where L and T Infotech offering is services. ये अपनी सर्विसेज वहाँ वहाँ दे रहा है। तो आप जो डिमांड है आजकल के आईटी की, उसका एक लीडर है कह सकते हो। इसके जो रिटर्न्स है, जो फंडामेंटल है। तो आप जब भी भी इस कंपनी को स्टडी करो, रीड आउट करो, इसके बिजनेस को समझो और इसका बिजनेस मेरी अंडरस्टैंडिंग से जिस फील्ड में काम कर रहा है, जिस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, उसमें श्योरली इसका फ्यूचर ब्राइट है और आने वाले टाइम में ये इसी तरह से रिटर्न्स आपको देता रहेगा। तो जब भी भी आप इस स्टॉक्स को एनालिसिस करो, फिगर आउट करो एक लॉन्ग टर्म Investment पर्सपेक्टिव से, अगर आपको लगता है ठीक है तो किसी भी टाइम पे आप एंट्री ले सकते हो। Investment के लिए कभी भी कोई प्राइस वैल्यू मायने नहीं रखती है। हाँ, वीकली बेसिस पे कभी up down up down up down up down आएगा, अगर लॉन्ग पीरियड में देखोगे तो एक अच्छा Return आपको मिलेगा। तो Investment के लिए आपके पास जब भी भी सूटेबल है, छोटा छोटा amount, one share, two share, three share, four share, ten share, जैसे जैसे आपकी कैपेसिटी है वैसे वैसे इसको एकोमुलेट करते रहो। और इसका डिविडेंड भी ट्रैक अच्छा है, आपको ऑफलाइन अदर से आपको बेनिफिट मिलता रहेगा और कोई जो शेयर का ग्रोथ हो रहा तो, तो हो ही रहा है। तो एक लंबे पीरियड के लिए L and T Infotech is a very good options. आप भी एनालिसिस करो, डिस्कस करो, अपने लेवल से एनालिसिस करो और ख़ुद सोचो क्या एल एंड टी इन्फोटेक आपके लिए क्या एक अच्छा ऑप्शंस है। अगर अच्छा ऑप्शन है तो किसी टाइम पे कभी भी आप Investment स्टार्ट कर सकते हो। Investment make your wealth higher and higher. Wealth create करना है तो Investment के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इसको सोचना पड़ेगा। From this note I would like to say thank you for watching this video.